देव गावडा जी, चंद्र बाबु नाइडू जी, दिनेश गुंडू राव जी, सिद्धर अमया जी, विरप्पा मोईली जी, केच मुन्यप्पा जी, बोस राजू जी, बीवी नायक जी, जी, हमारे कैंडिडेट नाडा गावड जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के, जनता दल के, तेलुगु देशम के सबनेता, प्यारे कारे करता, भाईयों और बेहनों प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, शुरुआत में ही, मैं देव गा जी से और आप सब से माफी मांगता हूँ कि मेरा थोड़ा प्रोग्राम लेट हो गया, गुजरात में थोड़ा डिले हुआ, इसलिए मैं यहां लेट आया, जनता दल के, तेलुगु देशम के सबनेता, प्यारे कारे करता, भाईयों और बेहनों प्रेस के हमारे मित्रों, आ आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, शुरुवात में ही मैं देव गावड़ा जी से और दूसरी तरफ अन्याय जूट नफरत, पांच साल से नरेंद्रमोदी, जहां भी जाते हैं वाइदा कर जाते हैं, देखिए चोकिदार, जहां भी जाते हैं, नरेंद्रमोदी क कुछ ना कुछ जूटा वाइदा कराते हैं, पंद्रा लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालके दिखा दूँगा, परान मंत्री बनाओ, हर बैंक अकाउंट में पंद्रा लाक रुपए डालके नरेंद्रमोदी दिखाएगा, मिल गए आपको पंद्रा लाक? मिल गया? एक रुप्या तक नहीं दिया अने लंबानी को मेउल चौक्सी को लाकों करोड रुपए दिये मगर करनाटक के युवाओं को किसानों को मजदूरों को बैंक अकाउंट में एक रुप्या नहीं दिया इसलिए हमने नई योजना बनाने का सोचा है योजना का नाम नियाई योजना जो नरेंद्र मोदी जी ने पिछले पांच साल गरीबों के साथ अन्याय किया उसके लिए हम नियाई योजना लाए हैं मैं आपको नियाई योजना के बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हू arbeiten 20 प्रतिशद सबसे गरीब परिवानों को 2019 के चुनाव के खतम होने के एकदम बाद कॉंग्रेस पार्टी साल के 72 हजार रुपए सीधा बैंक अकाउंट में डाल के देगी नरेंडर मोधी जी ने 15 लाख बोला था जूट था सच्चाई है 3 लाख 7 लुपए पांच करोड लोगों के बैंक अकाउंट में हिंदुस्तान की सरकार डाल सकती है और हम डाल के दिखा देंगे आप सोचिए पैसे की कोई कमी नहीं चुना हुआ करनाटक में चुना हुआ मध्य प्रदेश 36 गार राजिस्तान में चुना हुआ और हमने कहा देखिए किसानों के सामने बहुत बड़ी मुश्किले है जहां भी कॉंग्रेश पार्टी की सरकार बनेगी हम किसान का कर्जा माफ करके दे देंगे करनाटक में कहा पंजाब में कहा मध्य प्रदेश राजिस्तान और 36 गड़ में कहा और मैं खुशी से कहता हूँ कि करनाटक की सरकार ने 40,000 करोड रुपे किसानों का कर्जा माफ किया है मध्य प्रदेश 36 गड़ राजिस्तान में मैंने कहा दस दिन के अंदर इन तीन स्टेट्स के सब किसानों का कर्जा माफ हो जाएगा चुनाओ हुआ दस दिन नहीं लगे दो दिन के अंदर हमने सब किसानों का कर्जा माफ कर दिया हमने कर्जा माफ किया उससे पहले नरेंद मोधी ची कहते है पैसा कहां से आएगा जब भी हम गरीबों के लिए काम करने की सोचते है चौकिदार कहता है पैसा कहां से आएगा मगर जब आनिलम मानी 30,000 क्रोड रुपे राफाइल मामले में चोरी कर लेता है तो पिर चौकिदार ये नहीं पूछता कि पैसा कहां से आया महुल 24, 35,000 क्रोड ले जाता है चोकिदार ये नहीं पूछता पैसा कहां से आएगा मगर अगर गरीबों को पैसा देना होता है तो चोकिदार एकदम पूछता है पैसा कहां से आएगा हमने नरेंद्र मोधी को चोकिदार को दिखा दिया कि करनाटक के किसान का करजा माफ करने का पैसा कहां से आएगा हमने दिखा दिया मध्यप्रदेश 36 गर राजिस्तान में कि दो दिन के अंदर किसानों का करजा माफ हो सकता है नरेंद्र मोधी जी मैं आपको बताता हूँ पैसा कहां से आएगा पैसा मिडल क्लास से नहीं आएगा पैसा आने लंबानी जैसे चोरों की जेब से आएगा निरव मोधी, महूल चौकसी ललिट मोधी, विजय मालिया जैसे चोरों की जेब से हम पैसा निकाल निकाल कर हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में डालेंगा आप देखना जैसे हमने बहत्तर हजार करोर रुपए यूपी एक समय किसान का कर्जा माफ किया था जहां भी जाते हैं नरेंद्र मोदी आज कल नैशनल सेक्यूरिटी की बात करते हैं मगर नरेंद्र मोदी जी ने पिछले चुनाओं में तीन वाइदे किये थे दो करोर यूपाओं को हर साल रोजगार दूँगा पंद्रा लाग रुपए बैंक अकाउंट में डालूँगा किसानों को नियाए दूँगा उनका कर्जा माफ करूँगा और उनको सही दाम दिल्वाओंगा ना किसानों के लिए कुछ किया ना युवाओं को रोजगार दिल्वाया ना पंद्रा लाग रुपए 杉ले और आजकल जहां भी जाते हैं रोजगार की बात नहीं करते किसानों की बात नहीं करते हैं मैं भी यह सवाल पूछ लेता हूँ एक नरेन मोधी जी अगर आ नैशनल सेक्योरिटी प्राइट करना चाहते हो तो आप मुझे बताओ कि राफाइल मामले में आपने 30,000 क्रोर रुपए चोरी करके अने लंबानी के बैंक में क्यों डाले एरफॉर्स से आपने चोरी करके पैसा अने लंबानी के बैंक अकाउन में क्यों डाला करनाटक में एच एल एच एल है यूपिय सरकार ने कहा था कि एच एल को दुनिया का सबसे बड़ा कांट्राइट मिलेगा फैक्टरी यहां लगती राफाईल हवाईजास करनाटक में बनता लाखों युवाओं को यहां रोजगार मिलता आपने एच एल से छीन कर राफाईल का कॉंट्रेक्ट अनि लंबानी अपने मित्र को क्यों दिया आप यह समझाईए कि फ्रांस का राश्ट्रपती यह क्यों कह रहा है कि नरेंद्र मोदी ने मुझे कहा कि 526 करोड का हवाईजास इंदुस्तान 1600 करोड रुपए में खरीदेगी आप देश को यह समझाईए कि एच एल से आपने चीन कर उसको क्यों रोजगार दिया अनि लंबानी को क्यों कॉंट्राइक दिया थोड़ा समझाईए देश को पहले नारा हुआ करता था अच्छे दिन आएंगे अब नया नारा चला है चोकीदार और पूरे देश में चला है भाई और बेहनों आप कहीं भी चले जाएए किसी भी चोराए पर चले जाएए कहीं भी किसी भी गाह में चले जाएए शहर में चले जाएए बैंगलोर जाएए एमदाबाद जाएए नौर्टीस चले जाएए आपको सिर्फ अगर आप चोकीदार बोलोगे देश देश जवाब देगा चोर है और चोकीदार देश को पिछले पाँच सालों के बारे में कुछ नहीं कहना चाहता जहां भी जाता है उसने पिछले पाँच साल में क्या किया वो नहीं बताना चाहता चोकीदार यह नहीं बताना चाहता कि मैंने हिंदुस्तान की अर्द बबास्ता का नश्ट किया नोट बंदी की 500 रुपए 1000 रुपए का नोट रदी किया लाकों लोगों को बेरोजगार किया छोटे दुकानदारों को खतम किया स्मॉल मीटियम बिजनस वालों को खतम किया चोकिदार ये नहीं पताना चाहता कि गबबर सिंग टैक्स मैंने किया ब्रश्चाचार मेंने बढ़ाया ये नहीं कहना चाहता जहां भी जाता है चोकिदार कहता है नैशनल सेक्योरिटी की बात है नैशनल सेक्योरिटी की मुद्ध की बात करोगे तो आप मुझे बताओ क्या लाकों करोड युवाओं को बेरोजगार बनाना क्या ये हिंदुस्तान को मजबूत बनाता है या कमजोर बनाता है जैसे ही हमारी सरकार आएगी जैसे ही सरकार आएगी गबर सिंग टैक्स को हम GST में बदल देंगे एक टैक्स होगा, पांच टैक्स नहीं होगे 28% tax नहीं होगा कम से कम tax होगा सरल tax होगा करा जा सकता है हम घर के दिखाएंगे आपको बाई और बेनो 24 गंटे में नरेंद्र मोदी ने हर 24 गंटे 27,000 युवा हिंदुस्तान में रोजगार खोते हैं नरेंद्र मोदी ने कहा और बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज नरेंद्र मोदी ने किया सारे के सारे बिजनस बंद कर दिये आपके जेब में से पैसा छीन कर निकाल कर उन उद्योग पतियों को दिया आज आने लंबानी मज़े कर रहा है निरभ मोदी लंडन में महल चौकसी लंडन में विजय मालिया लंडन में उन्होंने हजारों क्रोड रुपे बैंक से लिया वापिस नहीं दिया उनको नरेंद्र मोदी ने जेल में नहीं डाला मगर अगर करनादा का किसान हिंदुस्तान का किसान बैंक लॉन लेता है 20,000 रुपए का बैंक लो लेता है वापिस नहीं देता है तो नरेंदर मोदी उसे जेल में डाल देता है हमने मैनिफेस्टों में साफ लिखा है 2019 के चुनाओं के बाद 2019 के चुनाओं के बाद जैसे ही कॉंगरेस पार्टी की सरकार आईगी हम कानून बदल देंगे हिंदुस्तान का कोई भी किसान कर्द ना लोटाने के लिए जेल में नहीं डाला जा सकेगा और मैं आप से जूट नहीं बोलूँगा मैं आपको दो करोड युवाओं वाली बात नहीं करूँगा मगर मैं आपको बताऊंगा कि हिंदुस्तान की सरकार के पास 22 लाख नौकरियां हैं जो खाली पड़ी है मैं आपको स्टेज से गैरंटी करके कहना हूँ एक साल के अंदर 22 लाख नौकरियों को हम भरके आपको दे देंगे 10 लाख युवाओं को पंचायतों मैं रोजगा दिया जा सकता है मैं आपको स्टेज से गैरंटी करके कहना हूँ 10 लाख युवाओं को कॉंग्रेस पाटी की सरकार ये रोजगार दिलवा सकती है मैं यहाँ आपसे जूट बोलने नहीं आया हूँ मैं जूटे वाइदे नहीं करने आया हूँ यहाँ पे हमारी सरकार थी छोटे से छोटे शहर में हमने आपको इंदरा कैंटीन के मादियम से मुफ्त में खाना कम से कम पैसे में खाना दिलवाया स्वादिश्ट खाना दिलवाया यहाँ रोजगार पैदा किया किसानों का कर्जा माव किया मगर नरेन रमोदी जी यहां आते जुट बोलते हैं कहते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी जे टी एस की सरकार ने किसानों का कर्जा माफ नहीं किया पूरा करनाटक जानता है कि करनाटक के चीफ मिनिस्टर ने 40,000 करोड रुपे कर्जा माफ किया है 11,000 रुपे पहुँच गया है जनता के हाथ मगर नरेन रमोदी यहां आके जुट बोलते हैं नरेन रमोदी जी को समझाना है कि पिछले पांच सालों में उन्होंने क्या किया कितना रोजगार पैदा किया कितने किसानों की मदद की और जनता के बैंक अकाउंट में कितना पैसा डाला उसका जवाब नरेन रमोदी नहीं दे सकते क्योंकि उसका जवाब है ही नहीं बोल नहीं सकते हो और जहां जाते हैं के बाद एक जुट बोलते रहते हैं जुट बोलते रहते हैं इस बार जनता ने निन्ने ले लिया है, 2019 में, कॉंग्रेस पार्टी, करनाटक में, कॉंग्रेस पार्टी और जनतादल, आंधरपदेश में नाइडू जी, और पूरे देश में जो बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं, उनकी जीत होने वाली है, नरेंद्र मोधी जी को दिल गुझरात में कॉंग्रेस पार्टी के लिए अंडर करन्ट है, गुझरात में लोग कह रहे हैं कि नरेंद्र मोधी ने देश को छोड़ो, गुझरात की जनता कह रही है, देश को छोड़ो, नरेंद्र मोधी जी ने तो हमारे ले गुझरात में कुछ नहीं किया, हमारी जमी आधानी जी को पकड़ाई। लाकों एकर, जमीन मुफ्त में सबसे बड़े बिजनस वालों को दी। गुजराइश के लोग कह रहे। तो मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ कॉंग्रेस के कारेकरता को आश्वासन देना चाहता हूँ कि यहाँ पे जनता दल और कॉंग्रेस पार्टी की जीत होने वाली है और दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनने वाली है एक बार फिर मैं आपसे माफी मांगना चाहता हूँ मेरा प्रोग्राम थोड़ा लेट हुआ इसके लिए आपको कश्ट हुआ माफी मांगना चाहता हूँ और आपका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप इन्ते दूर से मेरे बात सुनने आए धन्यवाद, नमस्कार, जैहिद परवागी, मतचाला, सपेकर, नमस्कार, जैहिद सब्सक्राइब, नमस्कार, जैहिद परदानी नारेंद्र मोद्य वरू, बरी सुन्लो आश्वासनिगणना कोड़ताने बन्दी दारे, आईद वर्षुदल्ली अवरा आड्रेलित्ता निम्हेनुसिक्किते